कार्तिक आरियन को अक्षे कुमार ने किया रिप्लेस जान ये कब शुरू करेंगे फिल्म की शूटिंग कार्तिक आरियन को हाल ही में दोस्ताना टू से बाहर का रास्ता दिखाया गया था कार्तिक के फिल्म से बहार होने के बाद से मेकस फिल्म के लिए नए चहरे की तलाश कर रहे थे ऐसे में खबर आ रही है कि फिल्म में कार्तिक की जगर करन जोहर अब अक्षे कुमार को लेने जा रहे है प्रेक्टर ने फिल्म के लिए हा कहती है और 2022 में शूटिंग शुरू होने की उमीर है हाला कि फिल्म के मेकस की तरफ से इस बात की गोश्रा नहीं हुई है कि वाकई ये अक्षे को फिल्म के लिए साइन कर लिया गया है या फिल्म नहीं इससे पहले खबर आई थी कि कार्टिक के बाहर होने के बाद करण ने अक्षे से ही फिल्म करने के लिए रिक्वेस्ट की थी खबरों में आया था कि करण जोहर ने अक्षे से इस फिल्म को जॉइन करने के लिए रिक्वेस्ट किया है जिसकी शूटिंग पर अल्रेडी काफी पैसे खर्च हो चुके है हाल ही में मेकर्ज ने कार्थिक के फिल्म से बाहर किये जाने की गोशना की थी जानकारी देते हुए लिखा गया था कि कुछ प्रोफेशनल सिच्यूएशन के कारण हमने तै किया है हम इस पर कुछ भी अभी नहीं बोलेंगे दोस्ताना टू की हम दुबारा से कास्टिंग करेंगे इसका डारेक्शन कॉलिन डी कुन हादवारा किया जाएगा जल ही इसकी जानकारी दी जाएगी वैसे अभी तक इस टॉपिक पर कार्टिक आरियन ने कोई बयान पेश नहीं किया है कार्टिक इस पूरे प्रक्रण पर चुप है हाला कि फिल्म से कार्टिक के बहार होने से एक बार फिर से करन जोहर लोगों के निशाने पर है सोशल मेडिया पर फैंस ने इस बात पर करन पर जम कर निशाना साथा है लोगों ने पहले ही साफ कर दिया है कि वो दोस्ताना टू को बहिशकार करेंगे